Hi guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड्स का। यहाँ पे मैं रिव्यू करने वाला हूँ, आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जो फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स होते हैं, मल्टी कैप म्यूचुअल फंड्स होते हैं, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है। हम लोग कंपेयर करेंगे क्वांट के फ्लेक्सी कैप को बाकी सारी म्यूचुअल फंड्स के साथ में। साथ में मैं आपको एक कंक्लूजन देने वाला हूँ, बताने वाला हूँ कि अगर आप एक लॉन्ग टर्म के लिए एसआईपी के लिए निवेश देख रहे हैं, एक बहुत ही अच्छा खासा फ्लेक्सी कैप फंड यहाँ पे देख रहे हैं, तो क्या क्वांट आपकी लिस्ट के अंदर शामिल हो सकता है, नहीं हो सकता है, सारी चीजें जानने को मिलेगी इस वीडियो के अंदर। तो देखिए गाइस, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं डिफरेंसेस की कि आखिर जो फ्लेक्सी कैप जो म्यूचुअल फंड्स कैटेगरी थी वो यहाँ पे सेबी ने क्यों इंट्रोड्यूस की। तो देखिए, नवंबर 2020 के अंदर सेबी ने इस नई कैटेगरी को यहाँ पे जन्म दिया। इससे पहले बेसिकली म्यूचुअल फंड्स के अंदर यहाँ पे मल्टी कैप कैटेगरी चलती थी। तो देखिए, अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ, फ्लेक्सी कैप के अंदर क्या होता है, जो फंड मैनेजर होता है, जो म्यूचुअल फंड बेसिकली हैंडल करता है, उसके पास में पूरी फ्रीडम आ जाती है कि वो किसी भी कंपनी का स्टॉक अपने पास यहाँ पे जो है चूज आउट कर सकता है। मोस्टली होता है क्या है, मल्टी कैप के अंदर एक स्टैंडर्ड होता है कि भैया इतना परसेंटेज आपको लार्ज कैप में लगाना है, इतना परसेंटेज आपको मिड में लगाना है, इतना परसेंटेज आपको स्मॉल कैप में लगाना है। लेकिन यहाँ पे फ्लेक्सी कैप में अच्छी बात क्या है कि फंड मैनेजर के पास में पूरी फ्रीडम है कि वो चाहे तो मैक्सिमम अपना स्मॉल कैप में भी डाल सकता है, मिड में भी डाल सकता है, लार्ज में भी डाल सकता है। तो यहाँ पे आप जो एक्सपेंस रेशियो देते हैं अल्टीमेटली उसकी आपको वैल्यू फॉर मनी मिलती है, क्योंकि फंड मैनेजर का काम ही यही होता है कि स्टॉक के ऊपर पूरी ढंग से रिसर्च करके अपने इन्वेस्टर को यहाँ पे मैक्सिमाइज रिटर्न्स देना। अब देखिए गाइस, अगर यहाँ पे मैं इस फंड की यहाँ पे बात करूँ तो फंड साइज यहाँ पे काफी कम है, 711 करोड़ है। लेकिन इस साल जो है क्वांट का जो पूरा का पूरा ईएमसी है, उसकी जितनी भी म्यूचुअल फंड्स के स्कीम्स है उन सभी ने यहाँ पे टॉप किया है। वहीं पे अगर मैं एक्सपेंस रेशियो की बात करूँ तो जस्ट 0.58% का एक्सपेंस रेशियो है। प्लस गाइस, अगर आप पूरी की पूरी यहाँ पे जो है जो फ्लेक्सी कैप फंड कैटेगरी होती है उसके अंदर उठा के देखेंगे तो यहाँ पे सबसे ज्यादा जो रिटर्न निकाल के दिए अल्टीमेटली पहले जो है पराग पारिख का नाम लिया जाता था, लेकिन अब पराग पारिख को भी यहाँ पे जो है क्वांट का फ्लेक्सी कैप फंड जो है 5 साल के सीएजीआर के अंदर बीट कर चुका है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने अगर मैं क्वांट, पराग पारिख और पीजीआईएन तीनों को यहाँ पे कंपेयर करता हूँ जिसने 5 साल के अंदर सबसे ज्यादा रिटर्न निकाल के दिए हैं, तो उसके बावजूद भी यहाँ पे नंबर 1 के ऊपर क्वांट का नाम आता है। मैं गाइस अगर मैं यहाँ पे रिस्क रेशियोज की बात करूँ तो यहाँ पे आपका स्टैंडर्ड डिविएशन थोड़ा सा हाई वॉलेटिलिटी का दिखाता है, लेकिन जितना आप यहाँ पे रिस्क उठा रहे हैं उसके अगेंस्ट में यहाँ पे आपको रिटर्न्स भी देखने को मिल रहे हैं। साथ में गाइस अगर मैं क्वांट के फ्लेक्सी कैप फंड को सिंपली यहाँ पे जो है टॉप 3 म्यूचुअल फंड्स और के साथ में कंपेयर करता हूँ, जिसके अंदर इंडिया का सबसे ज्यादा पैसा लगा हुआ है, जिसके अंदर हमारा एचडीएफसी का फ्लेक्सी कैप फंड आता है, कोटक का फ्लेक्सी कैप आता है और पराग पारिख का फ्लेक्सी कैप फंड आता है, तो उसको भी अगर मैं कंपेयर करूँ तो आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने यहाँ पे जो जेएसएन अल्फा है वो 16 का है क्वांट के पास में, जबकि बाकी जो तीनों स्कीम है वो इसके आसपास भी यहाँ पे दिखाई नहीं देती है। तो गाइस जितना आप यहाँ पे रिस्क ले रहे हैं उसके अगेंस्ट में आपको रिटर्न्स भी यहाँ पे अच्छे मिल रहे हैं। अगर गाइस यहाँ पे मैं रिटर्न्स की बात करूँ तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं यहाँ पे इसने हमेशा जो कैटेगरी एवरेज होता है, अपनी जो कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स होते हैं उसके अंदर सभी को यहाँ पे इसने बीट किया है पिछले 5 साल के अंदर। इवन अगर आप सिंस इंसेप्शन भी देखेंगे तो अगर आप रैंकिंग विद इन the category देखेंगे तो आप देख सकते हैं हमेशा ये टॉप 5 रैंकिंग के ऊपर रहा है, चाहे 5 साल की बात हो, 3 साल की बात हो, या जब से ये स्टार्ट हुआ है, यानी ऑलमोस्ट इसको 9 साल हो चुके हैं, तब भी गाइस ये टॉप फाइव की यहाँ पे कैटेगरी में शामिल रहा है। इसके गाइस अगर मैं पांच साल के यहाँ पे एनुअलाइज रिटर्न की बात करूँ तो नाइनटीन परसेंट से भी ज्यादा इसने एनुअलाइज रिटर्न यहाँ पे कमा के दिया है। एब्सोल्यूट रिटर्न अगर आप देखेंगे पिछले पांच साल का एक सौ चौवालीस परसेंट से भी ज्यादा है। प्लस गाइस अगर आप इस फंड के अंदर मान लीजिए लमसम नहीं, अगर एक एसआईपी के रूप में भी यहाँ पे निवेश करते, जो कि बहुत ही अच्छा है यहाँ पे इस टाइप के फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करना, तो पिछले पांच साल के अंदर गाइस आपका जो है एनुअल जो सीएजीआर निकल के आता वो ऑलमोस्ट यहाँ पे थर्टी परसेंट का निकल के आता। प्लस गाइस अगर आप इस फंड की यहाँ पे परफॉर्मेंस भी देखेंगे लॉन्ग टर्म के अंदर भी, तो इसने हमेशा यहाँ पे निफ्टी जो फिफ्टी यानी कि जो टॉप फिफ्टी कंपनीज होती है इंडेक्स, उसको भी यहाँ पे बेसिकली बीट किया है। इवन गाइस पिछले पांच साल के अगर मैं एनुअलाइज रिटर्न्स को भी यहाँ पे कंपेयर करता हूँ तो आप देख सकते हैं केवल दो हज़ार अठारह के अंदर ये माइनस नाइन परसेंट गिरा था, जबकि जो कैटेगरी एवरेज थे वो माइनस फाइव फाइव परसेंट के समथिंग यहाँ पे जो गिरे थे। उसके बाद भी आप यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार बाईस ले लीजिए, इक्कीस ले लीजिए, बीस ले लीजिए, सोलह, सत्रह, हमेशा आपको यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं और जो कैटेगरी एवरेज है उसको हमेशा यहाँ पे इसने बीट किया है। तो देखिए गाइस सिंपल सी बात है, अगर यहाँ पे आपको हाई रिटर्न देखने को मिल रहे हैं तो जब ये ड्रॉ डाउन होगा यानी जब बेसिकली मार्केट यहाँ पे गिरेगा तो उस टाइम पे आपको जो है ज्यादा नेगेटिव में भी रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं, जो कि हम लोगों ने देखा कि दो हज़ार अठारह में कैटेगरी एवरेज केवल माइनस पांच परसेंट का गिरा है, जबकि इसका माइनस नौ परसेंट से गिरा है। इवन गाइस यही चीज हमें जो है वर्स्ट क्वार्टर के अंदर भी देखने को मिल जाती है। जैसे आप देख सकते हैं क्वार्टर जो सेकंड था दो हज़ार बाईस का, उसमें इस फंड ने यहाँ पे नेगेटिव के अंदर माइनस ग्यारह परसेंट का रिटर्न यहाँ पे निकाल के दिया है। वहीं पे जो कैटेगरी एवरेज थे वो माइनस सेवन परसेंट से यहाँ पे गिरे थे। इवन निफ्टी फिफ्टी भी हमारा जो है माइनस टेन परसेंट से करेक्शन में आया था। तो ऑब्वियसली बात है गाइस अगर मार्केट यहाँ पे गिरता है तो ये फंड भी यहाँ पे बचने वाला नहीं है, इसमें भी आपको यहाँ पे जबरदस्त ड्रॉ डाउन देखने को मिल सकता है। और गाइस मैं यहाँ पे पोर्टफोलियो की बात करूँ तो इसके अंदर बेसिकली चौहत्तर परसेंट लार्ज कैप कंपनीज है, चौदह परसेंट यहाँ पे मिड कैप कंपनीज है और चार परसेंट यहाँ पे स्मॉल कैप कंपनीज है। बड़ी कंपनियों के अंदर अगर मैं आ, नाम की बात करूँ तो आईटीसी हो गया, अडानी हो गया, अंबुजा सीमेंट्स हो गया, State Bank of India and NTPC हो गया, रिलायंस हो गया, ऐसी कई सारी आपको कंपनियां देखने को मिल जाती है। लेकिन अच्छी बात ये, ये एक एक्टिव म्यूचुअल फंड है और फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के अंदर है, तो यहाँ पे जो म्यूचुअल फंड मैनेजर होता है उसके पास में पूरी फ्रीडम होती है स्टॉक्स को पिकअप करने की और आपको बेटर रिटर्न्स यहाँ पे प्रोवाइड करने की। तो गाइस अगर मैं एक फाइनल यहाँ पे सिंपली कंक्लूजन देना चाहूँ कि अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना है तो क्या आप क्वांट का फ्लेक्सी कैप फंड यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं, तो बिल्कुल आप कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन मेरी राय के अंदर यहाँ पे लमसम आपको पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, आपको एसआईपी के साथ में जाना चाहिए। इवन आप देख सकते हैं पहले यहाँ पे कुछ जो टॉप कैटेगरी के फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड थे उन्होंने भी यहाँ पे इस साल जो है नेगेटिव के अंदर रिटर्न जनरेट करके दिए, इसमें खासकर पराग पारिख है। तो देखिए ऐसी सिचुएशन यहाँ पे क्वांट के साथ में भी हो सकती है। तो आपको बेसिकली यहाँ पे जो है at least flexi cap category के अंदर यहाँ पे दो म्यूचुअल फंड के साथ में जाना चाहिए, दो म्यूचुअल फंड आपको पिकअप करने चाहिए और अपने पोर्टफोलियो को डिवाइड करना चाहिए कि किस परसेंटेज में कितने के साथ में कहां पे जा सकता हूं। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.